हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, जैसा कि हम रिलेशन फंक्शन कर रहे थे और उसमें से मैंने आप सभी को फंक्शन का टॉपिक करा दिया था, और आज मैं फंक्शन के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने जा रहा हूं जो कि पेपर में हर हाल में आने ही आने होते हैं, ठीक है। जिनमें से ये तीन क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं उन्हीं को सबसे पहले शुरू करवा रहा हूँ। फिर एक दो क्वेश्चन और हैं वो भी आज कर, यानी आज मैं आपको पूरा फंक्शन खत्म करा के भेजूंगा, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ठीक है। एक क्वेश्चन है, यानी एक फंक्शन दिया गया है आपको, f of x is equal to under root x square minus four, ये आपको एक फंक्शन दिया गया है, ठीक है। और आपसे कहा गया है, बता देता हूं, ठीक है, आपसे कहा गया है कि भाई आप इसका डोमेन निकालिए <clears throat> सॉरी डोमेन निकालिए और रेंज निकालिए, ठीक है जी, निकाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आपको जैसा कि पता है बच्चों कि डोमेन और रेंज निकालने के लिए हमें यहाँ पे जो भी वैल्यू लेनी है रूट के अंदर, वो आपको पता है हमेशा रियल नंबर लेना होता है। हमेशा कौन सा नंबर लेना होता है? रियल नंबर लेना होता है। तो हम कैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, यहां पे आपके पास डिजिट 4, 9, 16, 25, यानी किसी भी नंबर का स्क्वायर हो सकता है, ठीक है। तो आप जो भी मैं करवाऊंगा उसी के साथ साथ बस वहां पे डिजिट चेंज करते रहिएगा, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं, सबसे शुरू करते हैं। हमें डोमेन निकालना है तो हम निकालेंगे फोर डी एफ, मतलब डोमेन ऑफ फंक्शन। तो हमें क्या लिखना है, फंक्शन यानी कि f of x must be must be a real number, a real number, ठीक है बच्चों। अब जब ये रियल नंबर है, ये एफ ऑफ एक्स एक रियल नंबर है, सो तो x square minus four must be real होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? क्योंकि जब ये रियल होगा, जब ये रियल होगा तभी तो फंक्शन रियल बनेगा, सही बात है। चलिए अब क्या देखेंगे हम बच्चों, रूट से मुझे कोई लेना देना नहीं है, मुझे बस इतना पता होता है कि रियल रूट वाला नंबर रियल तब होता है जब रूट के अंदर कोई प्लस का नंबर हो, और अगर रूट के अंदर माइनस का नंबर आ जाता है तो वो रियल नंबर नहीं है। तो मैं इसी चीज के ऊपर काम करूंगा। चलिए भाई काम करते हैं। तो अगर भाई मुझे रूट से कोई लेना देना है, मुझे अंदर से वाले से मतलब है कि अंदर वाली चीज मुझे प्लस की चाहिए, तो क्या मैं कह सकता हूं कि एक्स स्क्वायर माइनस फोर जो होना चाहिए वो जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर होना चाहिए, सही बात है। अच्छा, अब इसको मैं एक्स स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर भी तो लिख सकता हूं, और ये ए माइनस ए का स्क्वायर माइनस बी का square, a minus b a plus b, कुछ ऐसा ही लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ठीक है। अब बच्चों यहां पे समझने वाली बात क्या है, यहां पे समझने वाली बात क्या है, समझना ये है कि अपने मनी मन में लेट करो, अपने मनी मन में लेट करो। क्या लेट करो बच्चों? अब जैसे आप x माइनस टू और x प्लस टू देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं? X माइनस टू और x प्लस टू देख रहे हैं, ठीक है बच्चों। एक मिनट बच्चों, हेलो बच्चों, थोड़ी गड़बड़ी हो गई है, टेक्निकली प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, एक मिनट जरा देखने दो मेरे को। आप सभी को आवाज आ रही है? हम्म, ठीक है, अब सही है, ठीक है, ठीक है, चलिए देखेंगे। हाँ जी, तो देखते हैं बच्चों क्या लिखा है, x minus two x plus two, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा बच्चों, क्या देखना है, x माइनस टू और अगर x प्लस टू मुझे जीरो से बड़ा और जीरो के बराबर चाहिए तो मैं ऐसा कौन सा नंबर पुट करूँ जिसकी वजह से वो जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर हो जाए। तो चलिए भाई शुरू करते हैं। तो मैं क्या देख रहा हूँ कि अगर मैं इसमें इनमें भाई दो से माइनस दो से क्या पुट करूँ छोटा, माइनस दो से क्या पुट करूँ छोटा, तो मेरे पास नंबर जीरो से बड़ा आ रहा है। या मैं नंबर दो से बड़ा पुट करूँ, दो से बड़ा पुट करूँ, तब मेरे पास ऐसी कंडीशन बन रही है। ध्यान से देखना क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं, या तो मैं माइनस दो से छोटा नंबर पुट करूँ और या तो मैं दो से बड़ा नंबर पुट करूँ, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है वरना नहीं हो रही है। चलो चेक करते हैं कैसे। देखो बच्चों ध्यान से देखना, अब बात रही इक्वल है तो चलो इक्वल भी लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब चेक करते हैं बच्चों, कैसे चेक करेंगे। माइनस टू से छोटा क्या होता है, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, ये सारे होते हैं। चलो पुट करके देखते हैं। तो यहाँ पे पुट करके देखो, मान लो मैंने माइनस फाइव ले लिया, ठीक है, पुट करना माइनस फाइव, तो यहाँ भी माइनस फाइव। अब देखते हैं जीरो से बड़ा है कि नहीं। Minus five minus two minus seven, minus five में थ्री गया, माइनस का टू, माइनस माइनस प्लस सात दूनी चौदह। देखो आया कि नहीं आया बड़ा, आ गया ना बच्चों बड़ा। तो इसका मतलब क्या है कि भाई x की वैल्यू अगर मैं माइनस दो से छोटी लूँ तो भाई मेरे पास एक रियल वैल्यू आ जाएगी, एक रियल नंबर आ जाएगा। क्योंकि अगर ये नंबर माइनस में आता तो रूट के अंदर जाके क्या हो जाता, रियल नहीं रहता। अच्छा, अब टू से बड़ी पुट करके देखते हैं, कोई भी नंबर ले लो टू से बड़ा, टू से बड़ा कोई भी नंबर ले लो, क्या होता है three four five six seven eight nine ten, मान लो एट ले लिया, तो चलो जी eight minus two, eight plus two, हाँ जी एट में से टू गया सिक्स, एट और टू टेन, हाँ जी सिक्सटी। हाँ जी अब बताओ क्या ये कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है? जी बिल्कुल कर रहा है। लेकिन अब बोलोगे कि सर क्यों ले रहे हैं हम माइनस टू से छोटा और क्यों ले रहे हैं हम टू से बड़ा, हम उसके बीच में क्यों नहीं ले रहे? लेके देखते हैं, वो भी कंडीशन करते हैं सेटिस्फाई हो रही है कि नहीं। भाई माइनस टू से लेके टू के बीच में कौन कौन आता है? माइनस वन आता है, ज़ीरो आता है, वन आता है, टू आता है, कोई भी नंबर। अब ये मत कहना कि बच्चों कि सर पॉइंट में भी तो आता है, फ्रैक्शन में भी तो आता है। अरे आता है, मैं मानता हूँ, लेकिन जरूरी है क्या कि डिफिकल्ट तरीके से ही सॉल्व करें। हम वो डिजिट लेंगे जिससे आसानी से सॉल्व हो जाए। तो मान लो हमने माइनस वन ले लिया, चलो जी यहाँ माइनस वन लो, माइनस वन माइनस वन। अब देखते हैं कंडीशन सेटिस्फाई होती है कि नहीं। ये रहा माइनस थ्री, टू में से वन गया वन, ये क्या आया माइनस थ्री। क्या कंडीशन कहीं से भी सेटिस्फाई हो रही है भाई? कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है? नहीं हो रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारा डोमेन निकलेगा, डोमेन निकलेगा मतलब जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे वो क्या निकलेगा कि x माइनस टू से क्या होना चाहिए, छोटा और उसके बराबर, और टू से क्या होना चाहिए, बड़ा और उसके बराबर। तब जाके बच्चों ये डोमेन बना पाएगा। तो जो डोमेन बनेगा वो क्या डोमेन बनेगा? हाँ जी बच्चों, डोमेन जो बनेगा वो बनेगा माइनस टू से छोटा। बच्चों एक बात बताओ, माइनस टू से छोटे का मतलब माइनस टू कहाँ तक छोटा हो सकता है बच्चों? माइनस इन्फिनिटी तक छोटा हो सकता है। और नंबर लाइन की अगर मैं बात करूँ, आपने अगर नंबर लाइन पढ़ी है छोटी क्लासेस में तो आपको पता है ये होता है जीरो, ये होता है माइनस इन्फिनिटी, ये होता है प्लस इन्फिनिटी। और नंबर जब भी देखा जाता है लेफ्ट टू राइट देखा जाता है। कहाँ देखा जाता है? लेफ्ट टू राइट देखा जाता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर मुझे अपना अपना डोमेन बनाना है तो डोमेन कैसे बनाऊँगा मैं? मैं ऐसे बनाऊँगा बच्चों, छोटा कहाँ तक ले सकता हूँ मैं? माइनस इन्फिनिटी तक, लेफ्ट साइड में, इसलिए पहले इसको लिया। कहाँ तक जा सकता हूँ मैं? मैं टू तक जा सकता हूँ। क्यों? क्योंकि अगर मैं माइनस टू पुट करूँगा तब भी जीरो हो जाएगा, टू पुट करूँगा तब भी जीरो हो जाएगा। तो मतलब टू, और ब्रैकेट कौन सा वाला लगाऊँगा? ये वाला। क्यों लगाऊँगा बच्चों? आपको अच्छे से पता है कि जहाँ पे इक्वल होता है, जहाँ पे इक्वल होता है क्लोज ब्रैकेट। अच्छा, माइनस टू से टू, सॉरी माइनस टू से ओ माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू तक तो पुट कर सकता हूँ मैं, माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू तक तो मैं पुट कर सकता हूँ, लेकिन क्या मैं टू से लेके माइनस टू से लेके टू तक की कंडीशन पुट कर सकता हूँ? नहीं कर सकता। मेरी बात को ध्यान से सुनना, मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ कि मैं माइनस टू माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस टू तक तो पुट कर सकता हूँ और टू से लेके इन्फिनिटी तक तो पुट कर सकता हूँ, लेकिन क्या मैं माइनस टू से लेके टू तक पुट कर सकता हूँ? बच्चों नहीं कर सकता। तो भाई डोमेन में तो मुझे ये हिस्सा भी लिखना है और डोमेन में मुझे ये हिस्सा भी लिखना है, तो इन हिस्सों को कैसे लिखा जाए, इन हिस्सों को कैसे लिखा जाए कि मैं इसका भी यूज ना करूँ और मेरे पास ये दोनों हिस्से आ जाए। तो यहाँ माइनस प्लस करने की जरूरत नहीं है, बस सीधा लिखना है क्या, माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू, यूनियन यूनियन टू से लेके इन्फिनिटी तक, और टू के क्या है, बराबर है, तो बड़, ये क्लोज ब्रैकेट और इन्फिनिटी, इन्फिनिटी का क्या होगा, ओपन ब्रैकेट, ठीक है। तो भाई छोटे से छोटा नंबर हम कहां तक पुट कर सकते हैं, माइनस इन्फिनिटी तक, और बड़े से बड़े कहां तक नंबर पुट कर सकते हैं, इन्फिनिटी तक। तो बच्चों इस तरीके से मैंने आप लोगों को सारी कंडीशन सेटिस्फाई करके दिखाई, और ये ना आपको एग्जाम में सेटिस्फाई करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये एक तरह की थ्योरम होती है जो हमें अंडरस्टूड करवानी पड़ती है, तो वही चीज हमने यहाँ पर अंडरस्टूड करवाई है कि अगर ऐसी कंडीशन बन जाती है, इधर इधर अगर ये कंडीशन ऐसी बन जाती है तो रिजल्ट ये निकलेगा, रिजल्ट ये निकलेगा। समझ में आई बच्चों बात? चलो ठीक है, अब देखो डोमेन निकल गया, देखो डोमेन निकल गया। अब किसकी बारी है, रेंज की। अब किसकी बारी है, रेंज की। ये सब कुछ नहीं बनाना, बस ये सब सिर्फ समझाने के लिए बनाया गया आपको, ठीक है। अब किसकी बारी है बच्चों, अब है रेंज की बारी। अब किसकी बारी है, रेंज की बारी। नाउ अब लिखेंगे now for R F, for R F, ठीक है। हम यहां पे क्या लिखेंगे भाई, फोर आर एफ। नाउ हाँ जी, f of x is equal to क्या था, under root x square minus four. और आपको मैंने पहले ही बता रखा है एफ ऑफ एक्स जो होता है वो वाई के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, वाई के बराबर होता है, ठीक है, वाई के बराबर होता है। अच्छा, अब जब y के बराबर आ चुका है तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि स्क्वायर रूट हमेशा क्या होते हैं, स्क्वायर रूट हमेशा पॉजिटिव होते हैं, नेगेटिव नहीं आने चाहिए, क्योंकि नेगेटिव आएंगे तो क्या होगा, वो रियल नंबर नहीं कहलाएंगे, रियल नंबर नहीं कहलाएंगे। और बच्चों जब वो रियल नंबर नहीं कहलाएंगे, जब वो रियल नंबर नहीं कहलाएंगे तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा फिर जो रियल वो जो फिर हमारा रेंज आने वाली बात है वो क्या हो जाएगी भाई, सेटिस्फाई नहीं रहेगी। तो इसलिए हम एक काम करेंगे, क्या काम करेंगे ये देखो, नाउ जो यहां का रूट है ना उठा के इधर ले आओ, जिसे हम लोग स्क्वायरिंग बोथ साइड कहते हैं। तो क्या बन जाएगा ये, y square is equal to x square minus four. Minus four को उठा के यहां पे ले आओ तो क्या बन जाएगा, x square is equal to y square plus four. क्या बन जाएगा, वाई स्क्वायर प्लस फोर बन जाएगा। ठीक है जी बच्चों, अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। क्या सुनेंगे बच्चों, एक बात याद रखना, जिस तरीके से इसमें हम लोग वैल्यू निकालते हैं एफ ऑफ एक्स के लिए, उसी तरीके से इसमें हम वैल्यू निकालते हैं एक्स के लिए। सो नाउ, सो नाउ यहां पर आप एक बात लिखेंगे, क्या बात लिखेंगे कि भाई हमें जो ये वैल्यू चाहिए एक्स स्क्वायर की, वो जीरो से बड़ी या जीरो के क्या चाहिए, बराबर चाहिए। जीरो से बड़ी या क्या चाहिए, जीरो के बराबर चाहिए। तो जब मुझे जीरो से बड़ी या जीरो के बराबर चाहिए तो इसकी वैल्यू भी मुझे क्या चाहिए होगी, जीरो से बड़ी या जीरो के बराबर। इसकी वैल्यू भी मुझे क्या चाहिए होगी, जीरो से बड़ी या जीरो के बराबर। तो मैं क्या देखूंगा, ये प्लस का फोर उधर चला गया, क्या बन जाएगा भाई, जल्दी बता दो भाई, ये बन जाएगा माइनस का फोर। ये क्या बन जाएगा बच्चों, ये बन जाएगा मेरा माइनस का फोर। अब देखो असल में, असल में क्या कहेंगे कि भाई कौन सी चीज ट्रू होती है, कौन सी चीज यहाँ पे ट्रू हो सकती है। तो देखो हम यहाँ पे बोलेंगे, हम यहाँ पे बोलेंगे कि y is greater than and equal to minus four, y is greater than and equal to minus four, which is true, which is true for all y belongs to real number, for all y belongs to real number। लेकिन ऑल्सो ये भी ध्यान रखना कि y जो हो वो ग्रेटर किससे हो भाई, जीरो से हो। Y किससे हो, ग्रेटर किससे हो, जीरो से हो। जीरो से हो या जीरो के बराबर भी हो तब भी चलेगा। क्यों? क्योंकि देखो ना, अगर बच्चों y जीरो से बड़ा होगा, यहां पे पुट करके देख लो रियल नंबर आएगा, जीरो के बराबर भी होगा तो यहां पुट करके देख लो तब भी क्या आएगा, रियल आएगा। तो हमने क्या देखा बच्चों, अब देखो ना, आप यहां पे कोई भी कंडीशन पुट करके देख लो, कोई भी कंडीशन पुट करके देख लो इस वाले में, ठीक है, जीरो से बड़ी है जीरो के बराबर, तो x की वैल्यू आपको प्लस में मिलनी चाहिए। जीरो पुट करके देखो तो देखो प्लस में मिल गई, जीरो से बड़ी पुट करके देखो वन का स्क्वायर वन फोर, देखो प्लस में मिल गई, टू पुट करके देख लो फोर प्लस फोर, देखो एट मिल गई। मतलब क्या हुआ, हर बार मेरे को यहाँ पे वैल्यू पुट करने पे रियल नंबर मिल रही है और मुझे y की वैल्यू क्या नहीं चाहिए, नेगेटिव नहीं चाहिए। इस वजह से, क्यों? क्योंकि रियल रेंज जो होता है वो कभी भी नेगेटिव नहीं होता है, क्योंकि हम शुरुआत में ही मस्ट भी क्या लेके चल रहे हैं, रियल नंबर लेके चल रहे हैं। तो इससे ये पता चलता है कि जो हमारा रेंज निकलेगा वो क्या निकलेगा भाई, जीरो से बड़ा और उसके बराबर, और बड़ा कहां तक होता है बच्चों, इन्फिनिटी तक। तो ये इसका रेंज आ गया। तो बच्चों इस तरीके से करना है ये क्वेश्चन, उतार लो फटाफट, उतार लो फटाफट। अब इसी टाइप के क्वेश्चन बच्चों आपको ये भी देख सकते हैं फंक्शन में x square minus nine, x square minus twenty five, x square minus भाई क्या सिक्सटीन, तो कुछ भी दे दे, बस आपको यही करते चलना है। बस अगर नाइन दे देगा तो टू की जगह हर जगह क्या आ जाएगा थ्री, ट्वेंटी फाइव दे देगा तो हर जगह क्या आ जाएगा फाइव, सिक्सटीन दे देगा तो हर जगह क्या आ जाएगा फोर। बस इस तरीके से करना है। करो बच्चों, करो फटाफट कर लो, ठीक है, नोट कर लिया। चलो अगला क्वेश्चन, वीडियो पॉज करके उतार लिया करना, ठीक है। क्वेश्चन बहुत अच्छे अच्छे हैं भाई, ठीक है, अच्छा चैप्टर है। देखो शुरुआत में मुझे पता है दिक्कत आ रही होगी, क्यों? क्योंकि बिल्कुल ही अलग कंसेप्ट चल रहा है, बिल्कुल ही अलग टॉपिक चल रहा है। और कोई भी बच्चा, मैं तो एक बात और कहूंगा भाई, कोई भी बच्चा जिसने अभी तक फर्स्ट चैप्टर नहीं पढ़ा वो प्लीज इस चैप्टर पे बिल्कुल भी अपने पैतरे ना अपनाए, वरना बिल्कुल समझ के बाहर हो जाएगा ये, ठीक है। तो थोड़ा अजीब है लेकिन चैप्टर अच्छा है, ठीक है। चलिए अब इसी का सेकंड पार्ट करते हैं।
ठीक है, इसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट करते हैं। पहले क्या बताया था मैंने, एक्स स्क्वायर माइनस क्या था, फोर था, लेकिन अब क्या करेंगे, फोर को आगे करते हैं। चलो मैं नाइन लेके कर देता हूं, नाइन माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक है, पहले मैंने क्या लिखवा था यहाँ पे, एक्स स्क्वायर माइनस नाइन इस तरीके से, लेकिन अब डिजिट आगे है और भाई क्या है, ये एक्स स्क्वायर जो है वो पीछे है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को करना है तो कैसे करेंगे, फिर से वही, नाउ आपको पता ही किसके बराबर दिया हुआ है, एफ ऑफ एक्स के बराबर पहले से ही दिया हुआ है। तो आप क्या लिखेंगे, four, now for D F, f of x must be a real number, a real number, और जब ये रियल नंबर होगा तो आपको पता ही है under root nine minus x square must be, must be real. ये भी क्या होना चाहिए, ये भी रियल होना चाहिए। तो रियल हमें रूट से मतलब नहीं है, रियल हमें किससे मतलब है, अंदर वाले से। नाउ तो हम क्या लेंगे, nine minus x square is greater than and equal to क्या होना चाहिए, जीरो, क्योंकि हमें तो रियल नंबर से मतलब है। तो एक काम करो, इसका ना माइनस कॉमन ले लो, तो देखो ये पहले वाले क्वेश्चन जैसा बनेगा कि नहीं बनेगा, जल्दी बताओ। अगर मैं इसका माइनस कॉमन ले लेता हूं तो ये पहले वाले क्वेश्चन जैसा बन जाएगा, सही बात। अब माइनस को उधर भेजो, माइनस को उधर भेजो, तो मैं आपको एक बात बता देता हूं बच्चों, ये ना इक्वल नहीं है, ये इनइक्वालिटीज होती हैं। इनको क्या कहा जाता है, इनइक्वालिटीज। ये सिक्स चैप्टर है आपका, उसमें पढ़ाऊंगा मैं बच्चों। जो इनइक्वालिटीज में हमेशा क्या होता है, जब x के पास का माइनस, किसके पास का माइनस, x के पास का माइनस इनइक्वालिटी के उस तरफ भेजा जाता है, तो इनइक्वालिटी अपना जो कंडीशन है वो चेंज कर लेती है। क्यों, कैसे भाई, देखो कैसे कर लेती है, क्योंकि ये अपनी पूरी वैल्यू ही चेंज कर देती है। अब खुद सोचो, ये माइनस, माइनस एक्स जो है, मान लो माइनस एक्स जो है, मान लो माइनस टू से बड़ा है, ये कहना चाह रहा हूं मैं, या ऐसा कह देता हूं मैं, वो टू से बड़ा है। फॉर एग्जांपल मैं ये कह देता हूं कि माइनस एक्स जो है टू से बड़ा है, ठीक है। तो मुझको इतना बताओ, माइनस एक्स अगर टू से बड़ा है तो एक्स क्या होगा, बस खत्म बात। एक्स उठा के वहां ले जाओ तो क्या होगा भाई, ये इधर ना रह के इधर हो जाएगा, माइनस टू से छोटा। कैसे, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, एक मिनट यार, कंडीशन ही गलत बता दी। ये ऐसे करो, ये ऐसे करो कि भाई टू जो है वो एक्स से क्या है, माइनस एक्स से क्या है, बड़ा। तो जब माइनस वहां ले जाओगे ना तो ये ऐसे हो जाएगा, मतलब क्या ये हो जाएगा, क्या ये आपका हो जाएगा भाई कि x जो होगा वो माइनस टू से बड़ा हो जाएगा। कैसे, जरा ध्यान से सुनना। मान लो मैं माइनस एक्स की जगह पे ले लेता हूं माइनस थ्री, माइनस एक्स की जगह पे क्या ले लेता हूं, थ्री। अब एक बात बताओ, जो माइनस थ्री है वो टू से तो छोटा ही होगा ना हर हाल में, सही बात है भाई। अब जैसे ही मैं इसका माइनस उठा के इसको दूंगा, जैसे ही मैं इसका माइनस उठा के इसको दूंगा, तो भाई ये तो चेंज होना ही है ना, ऑब्वियस सी बात है। क्यों चेंज होना है, क्योंकि जब मैं ये वाला माइनस टू के पास ट्रांसफर कर दूंगा तो अब टू क्या हो चुका है, छोटा हो चुका है, और थ्री क्या हो चुका है, बड़ा हो चुका है। तो इस वजह से ऐसा होता है। चाहे फिर से देख लो आप, मा-, मान लो माइनस फाइव जो है वो बड़ा है किससे, माइनस सिक्स से, माइनस सिक्स से, ठीक है। या एक काम करते हैं, ऐसे नहीं लेते, ठीक है, सेम डिजिट है वो तो कटी जानी है, ठीक है। या ऐसा करते हैं जैसे क्या ले लें, माइनस फाइव और यहाँ पे ले लेते हैं कितना भाई, यहाँ पे ले लेते हैं टू, ठीक है। तो हमें पता है भाई कि जो टू है वो माइनस फाइव से बड़ा है, लेकिन जैसे ही माइनस उसको दूँगा मैं तो वो इधर शिफ्ट हो जाएगा। क्यों शिफ्ट हो जाएगा? क्योंकि अब मुझे पता है कि फाइव बड़ा है किससे, माइनस टू से। तो इसलिए बच्चों जब मैं माइनस यहाँ पे कॉमन ले लूँगा और उस तरफ भेजूँगा तो इनइक्वालिटी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। इनइक्वालिटी क्या हो जाएगी, चेंज। अब लगा दो इसमें भाई एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर ये बन गया, और ये x minus three x plus three, पता है ना कौन सा रूल लगाया हमने इसमें, हमने लगाया a square minus b square, a square minus b square. अब हम क्या करेंगे, जब हमने a square minus b square कर दिया तो अब हम इसमें रूल लगाएँगे। अब इसमें हम क्या लगाएँगे, रूल लगाएँगे। चलो अब मैं इसको पुट करके देखता हूं। अब मैं इसको क्या करके देखता हूं, पुट करके देखता हूं कि क्या मेरे पुट करने पर इसका रिजल्ट भाई सेटिस्फाई कर रहा है, क्या इसका रिजल्ट सेटिस्फाई कर रहा है। तो भाई देखो क्या बोला था मैंने, क्या चेक करते हैं, तीन से बड़ा या तीन से वो, तीन से बड़ा या माइनस तीन से छोटा, पुट करके देखते हैं भाई, ठीक है। ये सब कम ना आपको मैं सिर्फ समझाने के लिए कर रहा हूं, बाकी वहाँ पेपर में करके दिखाने की जरूरत नहीं है। चलो हमने क्या, हमने क्या एग्रीमेंट किया था भाई कि किससे, तीन से, तीन से बड़ा होगा और माइनस तीन से छोटा और उसके बराबर होगा, ठीक है। तो माइनस तीन से छोटा, माइनस तीन से छोटा क्या होता है बच्चों, माइनस तीन से छोटा होता है माइनस चार, माइनस पांच, माइनस छह, माइनस सात। तो माइनस चार पुट करके देखते हैं। तो चलो जी माइनस चार पुट कर दिया यहाँ पे हमने, तो ये क्या हो गया माइनस का सात, ये क्या हो गया माइनस का वन, भाई ये तो सात आ गया, जीरो बड़ा दिखा रहा है यहाँ पे, not satisfied, false, not satisfied, इसको सेटिस्फाइड नहीं किया। चलो अगला देखते हैं, अब तीन से बड़ा पुट करके देखते हैं। हाँ जी तीन से बड़ा पुट करके देखते हैं, फोर फाइव सिक्स, मान लो फाइव पुट कर दिया, फाइव फाइव और ये इस तरफ है टू एट सिक्सटीन, भाई ये भी नॉट सेटिस्फाइड। तो क्या हमने जो लेट किया वो गलत है? ये क्या है भाई, अभी हमने लास्ट वाले में किया था तो सही हो रहा था, ये इस बार क्यों नहीं हुआ बच्चों? इस बार ये इसलिए नहीं हुआ क्योंकि लास्ट टाइम अगर आपने देखा होगा तो आपकी इनइक्वालिटी इनकी तरफ ग्रेटर थी, लेकिन इस बार इनइक्वालिटी किसकी तरफ ग्रेटर है, जीरो की तरफ। तो याद करो जब हमने ये बनाया था एक, याद है, माइनस टू से टू, ये जीरो, ये इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी, तो मैंने क्या बताया था, टू से यहां तक और यहां से यहां तक लिया था, हमने छोड़ा किसको था, इसको। तो अब देख लो, अब ना आप, अब आप इन्हीं के बीच का, मतलब माइनस थ्री और थ्री के बीच का कोई भी डिजिट पुट करके देख लो, देख लेना रियल आ जाएगा हंड्रेड एंड वन परसेंट, चाहे तो ट्राई करके देख लो। माइनस थ्री से थ्री के बीच में कौन कौन आता है, माइनस थ्री से थ्री के बीच में कौन कौन आता है, तो ये आता है। कोई भी वैल्यू पुट करके देखो, कोई भी जो आपका मन करे। मान लो हमने माइनस वन पुट कर दी, करके देखो, माइनस वन, माइनस वन, हाँ भाई माइनस का फोर, टू, माइनस एट। देखो कंडीशन सेटिस्फाई हुई कि नहीं हुई, हो गई ना कंडीशन सेटिस्फाई। तो बस यहाँ पे जो वैल्यू लेनी है, सो, सो अब आपको जो वैल्यू लेनी है यहाँ पर फॉर डोमेन, किसके लिए, डोमेन के लिए, वो पता क्या लेनी है, डोमेन के लिए जो आपको वैल्यू लेनी है वो लेनी है माइनस तीन से बड़ी और उसके बराबर कौन, एक्स, और तीन से छोटी और उसके बराबर, यानी कंडीशन इसके बीच में लेनी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि पहले इनइक्वालिटी इसकी तरफ ग्रेटर देन था, लेकिन इस बार इनइक्वालिटी माइनस कॉमन लेने की वजह से जीरो की तरफ ग्रेटर हो गया, तो इसलिए इनका आंसर भी चेंज हो गया। जो आंसर पहले ये चल रहा था अब वो आंसर ये नहीं, वो आंसर ये है। तो अब भाई डोमेन ऑफ फंक्शन क्या बनेगा, माइनस थ्री से थ्री तक, ऐसे नोट कर लो जल्दी फटाफट, फिर रेंज करा देते हैं, फिर रेंज भी करा देता हूं, ठीक है। चलिए अब रेंज पुट करके दिखा देता हूं आपको, नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है। Now, now for R F, ठीक है, so f of x is equal to under root nine minus x square, यही है ना। अब देखो तो भाई ये तो y के बराबर होता है, ठीक है, ठीक, या एक काम करो इसको लेट कर लेना, let y is equal to f of x, ऐसे लेट कर लेना, नहीं भी होता है तो ठीक है। Under root nine minus x square, मैंने पता क्यों लेट किया, क्योंकि ये हम जानते हैं लेकिन क्वेश्चन थोड़ी जानता है, तो इसलिए हमें लेट करके दिखाना पड़ेगा, ठीक है। अब क्या करो, माइनस का एक्स स्क्वायर उठा के इधर ले आओ और वाई स्क्वायर उठा के उधर ले जाओ, ठीक। अब ये हो गया। नाउ अब आपको वही वाली बात, वही पहले वाली बात आपको लिखनी है। क्या लिखनी है आपको, हाँ जी भाई क्या बात लिखनी है आपको, कि हमें भाई हमेशा जो रेंज चाहिए होता है वो नॉन नेगेटिव चाहिए होता है। हमें रेंज हमेशा कैसा चाहिए होता है, हमेशा नॉन नेगेटिव चाहिए होता है। तो बस हम यहाँ पे लिखेंगे now, so now x square is greater than and equal to zero, तो ये क्या बन जाएगा नाइन। तो भाई अब जब x square greater than equal to zero ले रहा हूं तो एक्स स्क्वायर किसके बराबर है, nine minus y square greater than equal to zero. अच्छा अब यहां से भी माइनस कॉमन ले लूंगा, y square minus nine greater than equal to zero, minus उठा के वहां ले जाओ y माइनस नाइन, और आपको पता ही ये बन जाएगा, और ये बन जाएगा y, हाँ जी वाई स्क्वायर थ्री का square greater than equal to zero, तो y minus three y plus three equal greater less than equal to zero. अच्छा अब कहोगे कि सर ये दोनों कंडीशन तो सेम आ गई, हाँ जी आ गई, लेकिन आंसर कोई एक ही लेंगे। क्या अब आपको अच्छे से पता है, आपको अच्छे से पता है कि जो स्क्वायर रूट होना चाहिए वो हमेशा नॉन नेगेटिव होना चाहिए। स्क्वायर रूट जो होना चाहिए वो हमेशा क्या होना चाहिए, नॉन नेगेटिव होना चाहिए। तो हम यहाँ पे लिखेंगे so the square root, square root of function, या नहीं नहीं क्या लिखेंगे, square root of a real number, of a real number is always, is always, uh, always non negative, always non negative, यानी हमेशा क्या होना चाहिए, नॉन नेगेटिव होना चाहिए। इस वजह से y ऑलवेज किस क्या रहेगा, greater than and equal to zero रहेगा। अब बच्चों जब greater than and equal to zero रहेगा तो मुझे एक बात बताओ, क्या फिर मैं वैल्यू माइनस तीन से लेके तीन के बीच में पुट कर पाऊंगा? जी कभी नहीं पुट कर पाऊंगा। क्यों? क्योंकि उसने साफ बोल दिया है कि y, मुझे y जो चाहिए वो जीरो से बड़ा और जीरो के बराबर चाहिए। तो इसका मतलब माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो और ये दो, मतलब ये तीन वैल्यू तो हम ले ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि भाई किसी भी इस, किसी भी रियल नंबर का स्क्वायर रूट हमेशा क्या होता है, नॉन नेगेटिव होता है, जिसकी वजह से कंडीशन हमारे पास क्या आई कि रेंज हमेशा कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। और रेंज पॉजिटिव होगा तो कहां से कहां तक जाएगा भाई, रेंज अगर पॉजिटिव होगा तो जाएगा जीरो से लेके कहां तक, तीन तक। आंसर कर दो इसे फटाफट, कहां तक, जीरो से लेके तीन तक कर दो इसे, ये बनेगी कंडीशन। यह काम करो, पहले ऐसे लिखो, इसकी वजह से लिखेंगे सो y से बड़ा और उसके बराबर, तीन से छोटा और उसके बराबर, फिर ऐसे लिखना। ये है आपका कौन, ये है आपका आरएफ, ये आपका कौन है, आरएफ। आरएफ मतलब रेंज ऑफ फंक्शन, ऐसे लिख दो, वो भी लिख दोगे तब भी ठीक है, ये भी लिख दोगे तब भी ठीक है। चलो करो। So R F is equal to range of function is equal to तीन से बड़ा और उसके बराबर, जीरो से बड़ा और उसके बराबर, और तीन से छोटा और उसके बराबर। अब ऐसा क्वेश्चन आ जाए, question four minus x square, पच्चीस माइनस एक्स स्क्वायर, सोलह माइनस एक्स स्क्वायर, करना ऐसे ही है, ठीक है। चलो फटाफट उतार लो, फिर एक क्वेश्चन और कराता हूं, जल्दी जल्दी नोट कर लो भाई।
चलो ये बच्चों शुरू करते हैं, चलो शुरू करें। अब अगला, अगले टाइप का क्वेश्चन है वो मैंने आपको दे दिया लिखने के लिए, ठीक है, कि उस टाइप, उस टाइप के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना आप, ठीक है, पेपर में आ सकते हैं। एक नई टाइप और फिर ऑलमोस्ट रेंज खत्म, फिर एक मोड वाला रह जाएगा, मोड वाला भी करा देता हूँ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, फंक्शन दिया हुआ है आपको वन अपॉन में under root nine minus x square, क्या दिया हुआ है, under root nine minus x square. तो बस गेम शुरू, फिर से वही four D F F of x must be, must be a real number. भाई जब ये रियल नंबर होगा तो under root nine minus x square must be real, must be real. So हम यहाँ पे लिखेंगे क्या कि nine minus x square is greater than and equal to zero. अब अगर आप इस क्वेश्चन में ऐसे कर देंगे ना तो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बच्चों अगर मैं इसको जीरो के बराबर ले लूँगा तो ये वन अपॉन जीरो नहीं बन जाएगा, और जीरो क्या होता है, इन्फिनिटी होता है, तो आंसर थोड़ी आया। तो इसका मतलब मैं इक्वल टू जीरो नहीं लूँगा, मैं ग्रेटर देन जीरो लूँगा। मैं आंसर क्या लूँगा, ग्रेटर देन जीरो के लिए सॉल्व करूँगा, ठीक है, क्योंकि मुझे कभी भी फ्रैक्शन में जीरो नहीं चाहिए होता है, क्योंकि जीरो आ जाएगा तो बच्चों वो क्या बन जाएगा, वो इन्फिनिटी बन जाएगा। इसलिए प्यारे बच्चों हम हमेशा क्या लेते हैं, हम हमेशा वैल्यू जो लेते हैं वो फ्रैक्शन के अंदर जीरो से बड़ी लेते हैं, ठीक है। माइनस कॉमन ले लो, एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, वो उधर चला जाएगा तो आपको पता ही है इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी, अभी बताया। एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर ये बन गया x minus three x plus three, ठीक है, ये बन गया। अब आपको अच्छे से पता है कि डोमेन क्या बनेगा, अभी थोड़ी देर पहले ही बताया, ठीक है। सो डोमेन ऑफ फंक्शन क्या बनेगा, हाँ भाई अब इक्वल टू जीरो तो है नहीं, तो थ्री से माइनस थ्री से थ्री के बीच में रहेगा, माइनस थ्री से थ्री के बीच में रहेगा, लेकिन कंडीशन कैसी वाली आएगी, कंडीशन ओपन ब्रैकेट वाली आएगी। कंडीशन कैसी आएगी, ओपन ब्रैकेट वाली, ठीक है। यानी माइनस थ्री से थ्री के बीच की वैल्यू पुट कर सकते हो, लेकिन माइनस थ्री और थ्री पुट नहीं कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये पुट करोगे तो जीरो बन जाएगा। तो डोमेन निकल गया। अब आता है रेंज, ठीक है, अब क्या आता है, रेंज। तो रेंज कैसे निकालेंगे, तो चलिए नाउ For R F, for R F now, हाँ जी, f of x is equal to one upon under root nine minus x square, let y, f of x is equal to y, तो ये हो जाएगा y is equal to one upon under root nine minus x square. इसको उठा के इधर ले आओ तो ये हो जाएगा y under root nine minus x square one, y को नीचे ले जाओ तो under root nine minus x square बराबर एक बटा वाई, बराबर एक बटा वाई। फिर अंडर रूट को उसके ऊपर ले जाओ तो क्या बन जाएगा, वन बटा वाई, रूट उस तरफ जाएगा बच्चों, बन जाएगा square, nine minus x square one upon में वाई स्क्वायर। इसको उठा के यहाँ पे ले आओ, nine minus one upon y square, इसको उठा के वहाँ ले जाओ एक्स स्क्वायर। इसको सॉल्व कर दो, nine y square minus one, या एक काम करो छोड़ दो, इतना ही छोड़ दो, nine minus x, nine minus one upon y square बराबर एक्स स्क्वायर, यहीं तक छोड़ दो। ठीक, यहाँ तक मैंने क्या कर दिया बच्चों, एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकाल दी, जैसे हर बार निकाल रहा था। नाउ नाउ तो हम क्या कहेंगे, वही वाली लाइन लिखेंगे, वही वाली लाइन लिखेंगे, the square root of a real number number is non negative, is non negative. तो जब बच्चों ये नॉन नेगेटिव है तो आपको पता ही है y always greater than equal to क्या होना चाहिए, y ऑलवेज बच्चों greater than and equal to क्या होना चाहिए, जीरो। क्या सही हूँ मैं? भाई सही नहीं हूँ, इक्वल टू नहीं आएगा अब, अब सिर्फ ओनली ग्रेटर आएगा। ठीक है, चलिए, so so x square is greater than zero, x square is greater than क्या ले लेंगे भाई, जीरो के ले लेंगे ग्रेटर देन। ठीक, और जब इसके ग्रेटर करेंगे तो क्या मेरा काम बन जाएगा? तो देखो बच्चों, अब अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। अब अगर मैं यहाँ पे x के हिसाब से देखूँ ना, तो अगर मैं x को जीरो के इक्वल भी पुट कर दूँगा तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा बच्चों। क्यों नहीं पड़ेगा? क्योंकि यहाँ पे अगर मैं जीरो पुट भी कर देता हूँ तो क्या है, तो भाई नाइन माइनस जीरो तब भी क्या रहेगा, एक हमारे पास रियल वैल्यू रहेगी। तो आप एक्स स्क्वायर को जीरो के इक्वल और उससे बड़ा पुट कर सकते हो। हाँ जी, एक्स स्क्वायर किसके बराबर आया है, एक्स स्क्वायर इसके बराबर आया है। ठीक है, अब फ्रैक्शन की वैल्यू तो हमने कभी सॉल्व नहीं की, तो चलो करते हैं। इसके नीचे कुछ नहीं है, क्रॉस मल्टीपल करो, nine y square minus one upon y square greater than equal to zero. ठीक है बच्चों, ये वाई स्क्वायर नीचे यहाँ पे डिवाइड कर रहा हूँ, वहाँ जाके मल्टीप्लाई करके जीरो हो जाएगा। सही बात है, वहाँ जाके क्या हो गया, जीरो हो गया। चाहे तो लिखना चाहो तो लिख लो। ठीक, इसमें से बच्चों जबरदस्ती नाइन कॉमन निकालो, जबरदस्ती नाइन कॉमन निकालो। क्यों जबरदस्ती कॉमन निकालो? ताकि मेरा ये y सेपरेट हो जाए, ताकि मेरा ये y क्या बन जाए, अकेला हो जाए, ताकि मुझे वैल्यू निकालना आसान हो जाए। तो ठीक है जी, जब भी कभी, अब देखो इसके पास तो कॉमन था तो निकाल लिया, अब देखो नाइन मैंने जबरदस्ती कॉमन निकाला है, तो याद रखना जब भी कोई चीज किसी के पास जबरदस्ती कॉमन निकालोगे ना तो उसकी अपोजिट चीज हमेशा होती है। क्या अपोजिट चीज? हम भाई मल्टीपल वाली चीज जबरदस्ती निकाल रहे हैं तो अपोजिट क्या होगा? डिवाइड। मतलब y के पास था तो निकाल लिया, वन के पास तो है नहीं, तो इसके डिवाइड में क्या आ जाएगा? नाइन आ जाएगा। डिवाइड में क्या आ जाएगा? नाइन। क्यों? ताकि जब वापस अंदर मल्टीप्लाई करो तो कट जाएगा, ठीक है। और ये तो हो ही गया क्या? जीरो। नाइन यहाँ डिवाइड मल्टीप्लाई कर रहा हूं, वहां जाके डिवाइड होगा, वो भी क्या बन जाएगा? जीरो। अच्छा अब बताओ मैं इस वन बाय नाइन को वन बाय थ्री का होल स्क्वायर लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? बिल्कुल। A square minus B square लग रहा है, A minus B A plus B, जल्दी बताओ लग रहा है कि नहीं लग रहा है? अब मुझे आपको, अब शायद मुझे आप समझाने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, अब आपको अच्छे से पता है कि रेंज क्या निकलेगा। रेंज कभी भी नेगेटिव नंबर नहीं होता है, रेंज कभी भी नेगेटिव नंबर नहीं होता है। सो आर एफ क्या होगा? जीरो से बड़ा, जीरो से बड़ा, भाई क्या होगा? जीरो से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। कहां तक? अब देखो इसको चेक करेंगे, क्योंकि जीरो से अगर बड़ा होना है तो कैसे बड़ा कर सकते हैं भाई हम? देखो यहाँ पे वैल्यू पुट करके देखते हैं, हम यहाँ पे क्या करके देखेंगे, हम यहाँ पे वैल्यू पुट करके देखेंगे। तो चलो चलो चेक करो कि वैल्यू पुट करने से हमें क्या फायदा मिल रहा है। भाई देखो अगर मैं कोई जीरो से, एक मिनट ऐसे फैसला नहीं लेंगे क्योंकि फ्रैक्शन में वैल्यू ना, चलो एक काम करो जीरो से कोई भी एक बड़ी वैल्यू पुट करो। भाई देखो जीरो से बड़ी वैल्यू पुट करोगे तो वन टू थ्री फोर आता है, लेकिन यहाँ तो वैल्यू किसमें चल रही है? फ्रैक्शन में चल रही है। तो अगर बच्चों आप फ्रैक्शन में कोई भी वैल्यू रखोगे तो फंस जाओगे, क्यों? सॉल्व करना पड़ेगा। तो आप एक काम करो, आप एक सिंपल सा काम करो, क्या काम करो, आप ना इन्हीं दोनों वैल्यू को रखो, एक बार माइनस का वन बाय थ्री रखो और एक बार प्लस का वन बाय थ्री रखो, जिस पे कंडीशन सेटिस्फाई कर जाए वो कर लेना, ठीक है। जब भी ऐसी सिचुएशन में फंस जाओ फ्रैक्शन वाली में तो हमेशा क्या करो, जो दिखाई दे रहा है ना वही एक एक बार पुट करके देख लो। चलो ठीक है, एक बार पहले माइनस का वन बाय थ्री पुट करके देखते हैं। चलो भाई माइनस का वन बाय थ्री, माइनस का वन बाय थ्री, भाई ये तो पूरा क्या हो गया, ये तो पूरा जीरो हो गया, ये तो पूरा क्या हो गया, जीरो हो गया, माइनस का वन बाय थ्री, ठीक है, क्या हो गया, जीरो। और पहली बात, पहली बात जीरो हो गया, कंडीशन को सेटिस्फाई कर गया, लेकिन, लेकिन रेंज में कभी भी क्या नहीं पुट करते, नॉन नेगेटिव नंबर। तो इसका मतलब मैं माइनस वन बाय थ्री तो ले ही नहीं सकता, तो मैं नंबर क्या लूंगा, मैं वन बाय थ्री लूंगा। और वन बाय थ्री भी अगर मैं यहाँ पे पुट करता हूं तो देखो जीरो हो जाएगा। कैसे, one by three minus one by three zero हो गया, ठीक। तो इसका मतलब मुझे जो नंबर लेना है वो वन बाय थ्री से क्या लेना है, बड़ा नंबर लेना है। वन बाय थ्री से क्या लेना है, बड़ा नंबर लेना है। कहां तक, इन्फिनिटी तक। तो इसका मतलब जो मेरा रेंज आया वो आया वन बाय थ्री से लेके इन्फिनिटी तक, क्योंकि बड़ा नंबर हम एक बार अगर बढ़ना शुरू कर दें तो अंत नहीं है उसका, तो अंत कहाँ पर होता है? इन्फिनाइट, तो वही हमने लिया है। ठीक है बच्चों, तो इस क्वेश्चन को इस तरीके से सॉल्व किया जाता है। फटाफट नोट कर लो, ठीक है, फटाफट नोट कर लो, फटाफट नोट कर लो। और घर से क्या करोगे, f of x is equal to one upon under root four minus x square, twenty five minus x square और सिक्सटीन माइनस एक्स स्क्वायर, ये तीन क्वेश्चन घर से ट्राई। तो टोटल छह क्वेश्चन हो गए, ये कर लेना। नेक्स्ट क्लास में मोड वाले डोमेन और रेंज सिखाऊँगा, ठीक है बच्चों। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना समझ में आएगा, ठीक है। वीडियो को दो बार, तीन बार, दस बार देखते रहो, ठीक है। चलिए, तो इसको देखो, इसको समझो, नेक्स्ट क्लास में आगे बढ़ते हैं। चलिए बाय।